नेपाली खबर मा सबेवन्दा पहिले आज दको खास खबर, सर्ता समेकर जोगाउन का लागे उद्दत बने का प्रधान मंत्री पुस्पकमल दाहाल प्रचंड र नेकपा एमाले का धेक्सिय केपी सर्मा ओलीले ससाना पार्टी हरुलाई बिवाजन गरने रणने दे अक्तिय गरे का शन, शुरुआती चरण मा जसपालाई टुक्रियावन सफल भायका उनिहर को नजर्मा अब नेकपा एकिक्रित समाजबादी परे को शा, मंत्री को लली पप देखायरा केही नेताहरुलाई इमाले मा भित्रियावने दाव मा रहे का ओली का अगारी मादब नेपाल निरिहा देखिये का सन, आजई आकस्मिक समसद्य दल को बईठिक आवान गरेरा नेपाल ले सामसाधुरलाई समझाई बुझाई गरन भायको शा, पार्टी का उप महासाजब डक्टर बिजेकुमार पवडेल ले जसबा टुक्रिदा इकिक्रित समाजबादी स्वजक बनन ने कुरा सभाविक रहे को बतावन भायको शा जनता समाजबादी पार्टी नेपाल विभाजन भाहरा अशक राई को बहुमत समह बाहिरे कुषा साजना सामसद लगर राई बाहिरे का हुन निर्वाजन आयोगमा जसबा नाम प्रस्तावित भाहिशके कुषा बिभाजन लए साद दिदै गईका सामसद प्रदीप यादपले उपेंद्रको अवसर बादी चरित्र रा हैकम बाट मुक्ति पाउन बिद्रह गरेखु बतावन भायको शा सात वडां भोट न YES महासर्चिव बनाओन, सात वडां भोट महीं खरकाली समित्ती मढ राखने, सात वडां भोट न्हां स implicit कना सामसर बनाओन सात वडा भोट महीं नहें राष्ट्रे सवा मं ल्याओन त्यों पर्विड्द्वाले का जर्षपा का प्रवक्ता मनिस सुमन ले केही नेता हरुलाई पार्टी खुलने एक्षिया भायकाले केही दिन का लागी मात्रे बाहिरे को दावी करन भाय। जर्षपा बिवाजन ले उपेंद्र को हाथ पुरपुर मा परेको शपना देखे का उपेंद्र को उपपरधान मंत्री पद्नाई धर्राप मा परेको हो। मादम नेपाल को पार्टी फुटायरा सत्ता बाटा निकालने ओली को तयारी छा। राजनतिक बिशलेशक बलराम यादपली उपेंद्र का कारण असोग राई डक्टर बाबुराम भट्राय लगायत का नेता हारू पाटी बाटा बाहिरी एको आरप लगावन भायको शा। रोशी बाने को पुटेंद्र में जो नेसरी तुमा बसे को उन्छा उत्रमुक जिनेवार हुन्छा। तंजाती एगुको अभिकार को वागी संगत बरी को ब्यत्ती तिसका ब्यत्ती बावुराम जी अरूला इक्तमान गर्न साबेना। स्वसाना पार्टी हरोलाई फुटावने रणनेती नागरेक उन्वक्ती पार्टी बाटाई सुरो भायपानी। रेसम जौधरी ररंजिता स्रेश्ट को अटूट प्रेम ले तियो संभव देखिये न। ते स्पजीट फुला दलहरू जसपाते रा सोजिये का थिये। जसलाई राष्टी है सुतंत्र पार्टी का सभापती एवं गिरामंत्रे रवी लामिछाने को समित सात्राएको छाए। योहो नेपाली रेडियो नेजाँ